Hare krishna. भगवद गीता की इस वीडियो में हम शुरू करेंगे नवे अध्याय का 25वां श्लोक। भगवान बोल रहे हैं इस श्लोक में कि जो लोग देवताओं की पूजा करते हैं वे देवताओं के बीच जन्म लेंगे। जो पितरों को पूजते हैं वे पितरों के पास जाते हैं। जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं वे उन्हीं के बीच जन्म लेते हैं। और जो मेरी पूजा करते हैं, मेरी भक्ति करते हैं, वे मेरे साथ निवास करते हैं। हमने हमेशा मोक्ष का मतलब यही समझा है कि हम भगवान के धाम में जाकर उनके साथ रहेंगे। वहाँ न जन्म होगा, न मृत्यु, न बीमारी, न बुढ़ापा। अब यहाँ भगवान ने क्लियर कर दिया और पहले भी कहा है कि देवताओं का लोक है, स्वर्ग है। हम ये ना सोचें कि ये सब कल्पना है, नहीं। 14 प्लेनेटरी सिस्टम हैं, मतलब कि 14 लोक होते हैं। ब्रॉडली उनको 3 लोक कह देते हैं, लेकिन 14 लोक हैं अलग-अलग, जिनमें ऊपर जो है, जो है 7 जो हैं वो स्वर्ग लोकास हैं और पृथ्वी जो है वो बीच में है। तो भगवान ने कहा है जो देवताओं की उपासना करेगा वो देवताओं के लोक में जाएगा, यानी उसको स्वर्ग की प्राप्ति होगी। इसी तरह से पितरों के भी लोक हैं। जो लोग पितरों की पूजा करते हैं या इस तरह के किसी भी अंत्र मंत्र जंत्र तंत्र की पूजा करते हैं तो उनके हिसाब से भी अलग-अलग लोक हैं। इवन जो लोग भूतों की पूजा कर रहे हैं, भगवान बोल रहे हैं वे उन्हीं के बीच में जन्म लेंगे। यानी कि जो भूतों की पूजा कर रहा है, जो तांत्रिक वगैरह रहते हैं, वो भूत ही बन जाएंगे फिर अल्टीमेटली। क्योंकि भगवान ने कहा ना, मरते समय जैसी थिंकिंग होगी, जैसी सोच होगी, वैसे ही तुम्हारा अगला जन्म होगा। तो भूत होते हैं, ये बात भगवद गीता के इस श्लोक में क्लियरली एस्टैब्लिश होती है। 2 मिनट के लिए थोड़ा विषय से दूर अगर चलें और ये डिस्कस करें ये भूत होता क्या है। देखिए, हमने पहले, अ, ये चर्चा की थी कि किसी, अ, अध्याय में कि हमारे 3 शरीर हैं। एक भौतिक स्थूल शरीर जिसमें 5 तत्व हैं, अग्नि, जल, वायु, है ना, अग्नि, जल, वायु और मिट्टी, और एक तत्व और है जो हम मैं मिस कर जाता हूँ कोई भी गिनती में ऐसे जल्दीबाजी में। तो 5 तत्वों से ये शरीर जो है वो बना है। अब इस 5 तत्व के अलावा हमारे शरीर के अंदर एक और भी है जिसको हमने बोला था सटल बॉडी, यानी सूक्ष्म शरीर। ये सटल बॉडी में मैंने डिस्कस किया था कि 3 चीजें होती हैं, एक मन, एक बुद्धि और एक अहंकार। इंग्लिश में बोले तो mind, intelligence and false ego.
तो ये तीनों मैंने पहले एक्सप्लेन किए थे। तो उस वक्त भी ये बात बताई थी कि जब मृत्यु होती है, यानी कि साधारण भाषा में जिसको मृत्यु बोलते हैं, जिसमें ये शरीर छूट जाता है, तो ये पांच तत्वों से मिला शरीर खत्म हो जाता है। लेकिन ये जो तीन तत्व हैं, सूक्ष्म तत्व, ये जिंदा रहते हैं। और आत्मा तो आध्यात्मिक है, वो तो अजर अमर है, उसका तो कुछ बिगड़ता ही नहीं। तो हमें जो अगला शरीर मिलता है उसमें हम ये मन बुद्धि अहंकार लेकर उस नई बॉडी में, नई स्थूल शरीर में जो पांच तत्वों से बनी होती है उसमें एंटर कर जाते हैं। चाहे फिर वो मनुष्य का मिले, चाहे पशु का, चाहे पंछी का, चाहे पेड़, जो भी व्हाटएवर। तो अब कई बार कुछ लोगों के कर्म ऐसे होते हैं कि उनको स्थूल शरीर नहीं मिलता, लेकिन मन बुद्धि तो अभी जिंदा है, तो वो क्या हुई? भूत। इसीलिए आपने सुना होगा भूत चिल्लाते हैं, उनके मन में जो भी फीलिंग्स हैं, सुना होगा भूत मीठा खाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। तो ये सब बिल्कुल फालतू बातें नहीं है। मन बुद्धि अहंकार ये तो जिंदा ही रहेगी ना किसी भी शरीर की, तो वो भटकती रहती है आत्मा तब तक जब तक उसको नया स्थूल शरीर नहीं मिलता। तब वो आत्मा उस पुराने शरीर वाले सूक्ष्म शरीर को जिसमें मन बुद्धि अहंकार है उसको लेके नए ग्रॉस बॉडी में, नए स्थूल शरीर में एंटर कर जाती है। तो भूत होते हैं, शास्त्रों में जो मैंने अध्ययन किया उसके अनुसार ऐसा नहीं है कि भूत कोई सिर्फ एक मन की कल्पना है, है ना, ये भूत होते हैं और जैसा मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया। तो यहाँ पर भी भगवद गीता में भूतों के बारे में आ रहा है कि जो देवताओं की पूजा करते हैं वे देवताओं के बीच जन्म लेंगे, जो पितरों को पूजते हैं वे पितरों के पास जाते हैं, जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं वे उन्हीं के बीच जन्म लेते हैं, और जो मेरी पूजा करते हैं वे मेरे साथ निवास करते हैं। तो ये मतलब इतनी बार अब तो हम चर्चा कर चुके हैं कि अगर हमें भगवान के साथ रहना है तो निरंतर, है ना, सततम कीर्तयंतो माम, तो लगातार हमें भगवान की भक्ति में स्थिर रहना होगा। शुरू शुरू में जो अध्याय थे उसमें भगवान ने भक्ति में स्थिर रहने के ऊपर बहुत स्ट्रेस किया था, स्थित प्रज्ञ के ऊपर जब Arjun ने प्रश्न पूछा था दूसरे अध्याय में तो भगवान ने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन भी किया था। तो भक्ति में दृढ़ता की जरूरत है, स्थिरता की जरूरत है, फिर हम भगवान के साथ रह सकेंगे, जैसे कि इस श्लोक में भी भगवान ने रिपीट किया है। Hare krishna.